और दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटूब चनल टार्गिट सीविल सर्फिस में आज हम मद्दप्रदिस का स्टाटिक जी के कवर करेंगे यानि सामान लग्यान कवर करेंगे ठीक है यह एक्जाम परस्पेक्ट्ट्व से मोस्ट इंपॉर्टेंड है जैसे MPPSC हो गया MP हो गया MP पुलीस हो गया और मद्प्रदिस में जितने भी एक्जाम होते हैं उनके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंड है इसमें मद्प्रदिस की जो बेसी इंफॉर्मेशन है उसको कवर करेंगे ठीक है तो लेक्षर जहां से देखिएगा चली स्टाट करते हैं सबसे पहले दे स्टेट हूट डे की तो मद्प्रदिस का स्टेट हूट डे कम मना जाता है यह एक नवंबर को मना जाता है ठीक है कम मना जाता है यह एक नवंबर को मना जाता है और इसके अलावा चार और ऐसे राज्या है जिनका स्टेट हूट डे मना जाता है एक नवंबर को तो वह कौन करनाटक केरल 36 गण और हर्याना थिक है कॉंकॉन से करनाटक केरल 36 गण और हर्याना 36 गण जो है मदप्रद्रिस से ही अलग होकर संड 2000 में बनाथा ठीक है तो यह याद रखेगा यानि पांच राज्य ऐसे हैं जिनका इस्ट्रेट्ट डे यानि राजी दिवस कम मना जाता है तो ये मना जाता है एक नवंबर को ठीक है और मद्धप्रदेश की इस्थापना दिवस के बारे में बात करें हम तो मद्धप्रदेश की इस्थापना दिवस कब हुई थी तो ये हुई थी एक नवंबर 1956 को ठीक है और पुनर इस्थापना की बा कौन सी है तो यह एक हो गया कौन सा हद्य प्रदेश सुया प्रदेश मद्य प्रदेश यानि भारत में मद्य में होने के कारण इसको मद्य प्रदेश भी बोला जाता है और प्रमुक नदियों का माइका होने के कारण मद्य प्रदेश को नदियों का माइका भी बोला जाता है प्रमुक नदियों का उद्गम इस्तल होने के कारण ठीक है और टाइगर स्टेट भी बोला जाता है ठीक है मद्द प्रदिस को अच्छा मद्द प्रदिस में टाइगरों की संख्या कितनी है तो यह है 526 ठीक है 526 है और अगर बात करें सेकंड नंबर पर कौन सा स्टेट है त ठीक है तो यहां पर तीन दुआ यानि लैपरड की संख्या कितनी है तो यह है 3421 ठीक है यानि 32421 ठीक है जाज़किया 3421 ठीक है अब बात करें हम मद्द प्रदिस की राजधानी कौन सी है बोपाल है और राजनितिक राजधानी भी कौन सी है तो यह है भोपाल ठीक है और बात करें आर्थिक और दुगतानी के यह इंडयर और बात करें शां श्कारतिक राज़धानी की तो यह मद्य प्रदेश की की अरभ की शांष्बारी चैस्ब में कॉन सी यह जभलपूर और ग्रीसम कालीन राज़धा पानिट सिंगोरोली तुछ if you keep ऑ कि और भात करें हम मद्दब्रदेश की राजधानी बोपाल की बातके हम लोकेशिं अर्थिक रासधानी तो यह है रही इसकी लोकेशन की और बात करें संसकार धाने की तो जबलपूर orang हमारे मद्ध्य प्रदेश की संसकारदानी उसकी लोकेसं यह याद रखेगा अभ देखते हैं मद्ध्य प्रदेश की ओर रजधानी के बारे में तो आस से मूठी कर परत का कोईला जो पाया जाता है तो वो कहां पर पाया जाता है वो सिंग्रोली में पाया जाता है तो अनेक कंपनी का यहाँ पर मुखहाले भी है जैसे नौर्धन correctly का इंट्थेज cherry अर इसे अलावा बहुत सी झो नीजी कंपनियान उनका मुख्याल है सिंग रॉली में ठीक है तो यह याद रखिएगा इस यह में सबसे मूटी परत कोई लग कहां पर पाया जाता है तो यह हमारे मद्यप्रदेश की उर्जा राजदानी सिंग रॉली में पाया जाता है ठीक है अब बात करें मद्यप्रदेश के हाई कोट की बात कर मुख्यनेधिस का गठन हुआ था एक नवमबर 1956 में उसका गठन हुआ था किसका मध्रदेस High Court इख आच्या बात करें मुख्यनेधिस की मध्रदेस के High Court के मुख्यनेधिस की तो यह कौन है यह है अभी प्रेजेंट में कौन है मुहम्मद रफीक है ठीक है मुहम्मद रवीक अभी प्रेजेंट में है और बात करें हम कि मद्यप्रदेश के देडें माया है जो कि हमारे देश का 9.38 परसेंट है तो मद्रपरदेश का छीत्रपल कितना है 3,8252 km और जो अमर्गंट के किरार घाटी है उसके विवाद के कारण कितना हो जाता है इसका छीत्रपल 3,8242 km2 स्कूएर ठीक हैं तो कितने कम हो गए 7 किलो में स्कूर कम हो गये याद रखीगा बात करें हम मद्रदेश का चेत्रपल की डिस्टी में कौन सा इस्थान रखता था ठीक है उसके बाद 2 इस्थान पर अभी पहले स्थान पर कुन है तो यह तीन लाग 42,249 किलो मेटर स्क्वेर तिक है उसके बाद महाराज और उसके बाद उत्तर प्रदेश ठीक है फिर उसके बाद आता है गुजराट ठीक है पाचवे नमबर पर कोई आता है गुजराट अब बात करें मद्रप्रदेश की लंबाई ठीक है उत्तर से जक्षिन यानि उपर से नीचे तक कितनी है तो यह हो गए 605 किलो मिटर ठीक है 605 किलो मिटर उपर से नीची यानि उत्तर से दक्षिन 305 किलो मिटर है और बात करें चोड़ाई की यानि पूर्व से पस्षिम ठीक है तो यह कितनी होगी 870 किलो मिटर तो उत्तर से दक्षिन कितनी होगी 605 क किलोमीटर या पूरह से पस्चिम कितनी होगी और 870 Para यहाँ जादा आया यह वाला जो है लैइंद यह जादा है तीक है चोड़ाइ這種 कि और मद्यप्रदेस का चत्ष्वा 2203 कि था और यहां पर एगर भारत लाग उत्तर से दक्षिन तक कितनी है तो यह हो गई 32-14 ठीक है 32-14 हो गई और अगर बात करें चोड़ाई की यानि पूर्व से परस्चीम तक की तो यह हो गई तीस तैस तैस तो इसए वाली 24 आपरत और इसके बार는지 के अंदर क्या है तरक्की और विकास की असिंग संभावन यह प्रतिक है यह जो है जो है इसके अंदर रट् सको है तरक्क corporate और विकास कि असीम संभावना का प्रतीख है और इस व्रत के जो अंदर है मद्दप्रदेश सासन है ना मद्दप्रदेश सासन और सत्य में उजयते लिखा हुआ है ठीक है और साती राज्य की प्रमुक फसले कौन-कौन सी गेहूं और धान तो उनको भी यहां प्रदर्शित किया गया है है ना और फिर उसके अंदर जो है एक सीय बना हुआ है ठीक है सीय आकरती है और इसके अंदर राज्य व्रक्ष कौन सा है हमारा बर्गत तो उसको भी दर्साय गया है ठीक है तो इसके पीछे क्या है राज्य व्रक्ष बर्गत तो 24 स्टूप आकरती के अंदर एक व्रत है य मद्यप्रद्टिस का राज की पसू कौन सा है। तो यह है 12ंगा। तो यह 12 नहीं का राचा कौन से द shorter और 12 सिंगा। जो कौन से प्रजात्ति का है तो यह वैडेरी प्रजाति का है। यह मुख्य तक कहां पर पाया जाता है हमारी राज में तो यह काना59-3 उध्यान बालागाट डिस्टीक में है तिक है याद रिखी का मंडला और बालागाट डिस्टीक ठीक है और यह दलदली घास में रहने वाला भी हिरन है ठीक है कैसी घासों में रहता है यह दलदली घासों में और जो काना टाइगर रिजर्व है यह भारत का पहला टाइगर रिजर्व बनाया है तो याद रखीएगा अब बात करते हैं मद्रदेश के राज की यह पक्छी की तो यह कौन सा है दूध राज है ठीक है इसको सहाब बुल बुल और पेराडाइस फ्लाइ के नाम से भी जाना जाता है ठीक है और यह हमारे भारत में प्राया दो रंगों का पाया जाता हिमाचल प्रदेश बिहार और राजिस्तान में भी पाया जाता है कौन सा यह पेराडाइस फ्लाइक एचर ठीक है तो याद रखेएगा अब देखते हैं मद्रदेश का राजकी व्रक्ष कौन सा है बर्गत ठीक है मद्रदेश और हमारे देश दोनों का राश्ट्री व्रक् नाम है फाइकए बैंगालिस तो याद रखिएगा और यह भारत का भी राश्ट्री व्रक्ष एठीक है रहा हमारे मद्य प्रदेश के राश्ट्री व्रक्ष पर गोशित किया गया था तो यह 25 यानि मध्यप्रदेस की 25 वर्सगाच पर घूसित किया गया था, धेको मध्यप्देस की 50 वर्सगाच में हुए थी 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 उसके पचीस वर्स बाद यानि 1981 में इसको घुसित किया गया था किसको एक तो पसू पक्षी और रक्ष को तो याद रखिएगा और बात करें हम राजकी फसल की तो यह होगी सोयाबीन ठीक है सोया प्रदेश भी वहले जाता है हमारे बलवान यह योद्धा और खम याने खंबा मतलब यह इस टाइब से खेल खेल जाता है तो राजकी खेल कौन सा हो गया मलखम ठीक है तो याद रखिएगा अब देखते हम राजकी पसू सपेद लीली राजकी पुस्प है ठीक है और इसके बाद हम बात करें राजकी मसली य इसको ठीक है और बात करें राजक मतलब यह किस नगा था तो महस्रिवास्तों ने गया तwsनी मुखरजी है सब और आज की गान कौन सा है सुखे के दाता ठीक है अब बात करें हम मद्धप्रजिस से होकर गुजरने वाली करकर एखा कौन-कौन से जीले से गुजरती है ति यह गुजरती है 14 राज्यों से कौन-कौन से एक तो रतलाम उज्यन साजापूर राजगर्ड सीहोर भोपाल रहसे सागर्डमो जबलपूर कटनी विदिशा सहड और उमरिया इसके ट्रिक भी बताइती मैंने एक लेक्षर अलग से बनाया है रहुआ रासी भावरास मोहजीब का उसे रह से क्या हो गया रतलाम उसे क्या हो गया उज्यन आ से क्या हो गया आगरमालवा आगरमालवा जो है यह पर राइसेटय सी से कौन सा हो गया सी से हो गया सीहोर्ए व्हुथ हो गया और उसके बाद वह से वी दिशन और सागर मोह से द मोह और जीब से जबलपूर ठीक है और का से कटनी उसे उमरिया और से से सहडोल तो याद रखिएगा रववारासी भावरास मोहजीब का उसी कितने जीलों से होकर गुजरती है करकर एका मदब्रदेश के 14 जीलों से होकर गुजरती है ठीक है मदब्रदेश की विधानसबा सीटे कितनी है तो यह 230 सीटे है ठीक है विधानसबा की सीटे कितनी है 230 इसमें से 35 सीट जो है वो SC के लिए आ रख चीत है और 47 सीट सीट के लिए आ रख चीत यह भी याद रखिएगा जिसमें चीतरबल की दरष्टी से सबसे बड़ा संबाग कौन सा है तो यह है जबलपूर संबाग याद रखीए है और मद्रद्रदेश की बात करें तो मद्रद्रदेश में 52 तू याद रखेए कितने बावन जी ले और विकास खन्द कितने है तो prolapa स्खण्ड है याद रखेए कितने है तो यह 50 ले साजापूर सी अलग वकर बना था और चो 25 세ब्स फीकाइ यह किससे अलग होगा बनाता निमाड़ी 6 209 2019 कि अनूसार धार दो तो साथ करोड़ 26 लाग 26,809 जिसमें 59.8% कौन है पुरूस है ठीक है और महिला होगा क्या परसेंट है 48.2% कौन है महिला है ठीक है और अगर जनसंक्या व्रद्धी की दर्ध देखे हम तो ये 20.30% है जनसंक्या दर्धी और ग्रामिन जनसंक्या कितनी है तो इसमें ग्रामिन जनसंक्या है बात्त्य द.4% मद्रधेश में ग्रामिन जनसंक्या है ठीक है और सहरी जनसंक्या की बात करें 27.6% है सहरी जनसंक्या अब हम 2011 की जनगर्ना की अनुसार देख रहे है ठीक है तो अनुसूची जाती का कितना संग्या में 15.6% 15.6% और अनुसूची जंजाती यानि ऐस्ट का परशन कितना है तो 21.2 परशन्ड है 21.2 परशन्ड है सबसे ज्यादा परशन्ड कौन सा है मद्यप्रदेश में तो की स이고 जबसेजाए प्रशेट अधिक यसंग्या मध्यप्रदेश प्रतंप्रावैं टfeld और जंसंग्या मध्यप्रतिश की तो ये 236 स्बेशन देख्वर्देश की तो यह 236 प्रती वर्ख किलोमेटर यानि एक किलोमेटर के अंदर कितने लोग रहते हैं तो 236 लोग रहते हैं एक किलोमेटर स्क्वेर के अंदर कितने लोग रहते हैं तो 236 लोग और ऑफ 382 प्रतिवर्ग किलोमेटर कितनी यह इंडिया किया थेक है 312 किलोमेटर प्रतिवर्ग तो याद रखिएगा अब साक छरता दर देखें मध्य प्रदेश की तो यह कितनी है 69.3 2% ठीक है 69.3 2% और महिला शाक छरता दर देखें तो 59.2 परशेंट है तो 59.2% है वो कौन सा है तो यह जबलपूर है ठीक है यहां की कितनी है 81.1% है ठीक है और जो मद्यप्रदेश का सबसे कम साक्षर जिला है यह अलीराजपूर है ठीक है यहां पर 36.01% है साक्षर यानि सबसे पड़े लिखे जादा लोग वह साक्षर ठीक है अब देखते हैं लिंगानु लिंगानुपात वाला जीला जो है वो है तो याद रखियेगा तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक और सियर जरू करीएगा और साथ में कमेंट भी करिएगा ठीक है लेक्टर कैसा लगा थाइंक्यू फर वाचिक वी ही है ठीक है माँ पर होता है 20 कोशन का डेली क्वीज और संदे होता है 100 कोशन का क्वीज ठीक है तो हमारे